हेलो बच्चों, Digi lesson from the house of Navankur में आपका स्वागत है। आज हम पढ़ेंगे विद्युत धारा के रासायनिक प्रभाव, अभ्यास, प्रश्नोत्तर। प्रश्न एक, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। पहला, विद्युत चालन करने वाले अधिकांश द्रव अम्लों, क्षारकों तथा लवणों के विलयन होते हैं। दूसरा, किसी विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित होने पर चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न होता है। तीसरा, यदि कॉपर सल्फेट विलयन से विद्युत धारा प्रवाहित की जाए तो कॉपर बैटरी के ऋण टर्मिनल से संयोजित प्लेट पर विक्षेपित होती है। चौथा, विद्युत धारा द्वारा किसी पदार्थ पर वांछित धातु की परत विक्षेपित करने की प्रक्रिया को विद्युत लेपन कहते हैं। प्रश्न दो, जब किसी संपरीक्षित के स्वतंत्र सिरों को किसी विलयन में डुबोते हैं तो चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है। क्या आप ऐसा होने के कारण की व्याख्या कर सकते हैं? उत्तर, हाँ, ऐसा होने के कारण की व्याख्या कर सकते हैं। जब किसी संपरीक्षित टेस्टर के स्वतंत्र सिरों को किसी विलयन में डुबोते हैं तो चुंबकीय सुई विक्षेपित होने का कारण है कि विद्युत धारा चुंबकीय प्रभाव उत्पन्न करती है। विद्युत धारा दुर्बल होने पर भी चुंबकीय सुई विक्षेपित होती है। चुंबकीय सुई का विक्षेपण धारा की प्रबलता पर निर्भर करता है। धारा जितनी प्रबल होगी, चुंबकीय सुई उतना ही अधिक विक्षेपित होगी। प्रश्न तीन, तीन ऐसे द्रव्यों के नाम लिखिए जिनका परीक्षण निम्नांकित चित्र के दर्शाए अनुसार करने पर चुंबकीय सुई विक्षेपित हो सके। तो इसका उत्तर होगा, पहला कॉपर सल्फेट का विलयन, दूसरा नींबू का रस, तीसरा नल की टोटी का जल। प्रश्न चार, निम्नांकित चित्र में दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब नहीं जलता, क्या आप संभावित कारणों की सूची बना सकते हैं? अपने उत्तर की व्याख्या कीजिए। इसका उत्तर होगा, दर्शाई गई व्यवस्था में बल्ब के ना जलने के निम्न संभावित कारण हो सकते हैं। पहला, बल्ब फ्यूज हो सकता है। दूसरा, विद्युत धारा इतनी प्रबल हो कि बल्ब का तंतु पर्याप्त गर्म ना हो पाता हो, फलस्वरूप बल्ब नहीं जलता हो। तीसरा, सेल से धारा प्रवाहित ही ना हो रही हो। और चौथा, परिपथ में तारों का संयोजन ढीला हो। प्रश्न पाँच, दो द्रवों ए और बी के विद्युत चालन की जाँच करने के लिए एक समपरीक्षित टेस्टर का प्रयोग किया गया। यह देखा गया कि सपरीक्षित का बल्ब द्रव ए के लिए चमकीला दीप्त हुआ, जबकि बी के लिए अत्यंत धीमा दीप्त हुआ। आप निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि पहला, द्रव ए द्रव बी से अच्छा चालक है। दूसरा, द्रव बी द्रव ए से अच्छा चालक है। तीसरा, दोनों द्रवों की चालकता समान है। चौथा, द्रवों को चालकता के गुणों की तुलना इस प्रकार नहीं की जा सकती। तो इसका सही उत्तर होगा पहला, द्रव ए द्रव बी से अच्छा चालक है। प्रश्न छः, क्या शुद्ध जल विद्युत का चालन करता है? यदि नहीं तो इस चा, इसे चालक बनाने के लिए इसमें अम्ल या क्षार या लवण घोलना चाहिए। उत्तर होगा नहीं, शुद्ध जल विद्युत का चालन नहीं करता है। इसे चालन बनाने के लिए इसमें अम्ल या क्षार या लवण घोलना चाहिए। प्रश्न सात, आग लगने के समय फायरमैन पानी के हौज पाइपों का उपयोग करने से पहले उस क्षेत्र की मुख्य विद्युत आपूर्ति को बंद कर देते हैं। व्याख्या कीजिए कि वे ऐसा क्यों करते हैं। इसका उत्तर होगा, आग लगने के समय फायरमैन पानी के हौज पाइपों का उपयोग करने से पहले उस क्षेत्र की मुख्य विद्युत आपूर्ति इसलिए बंद कर देते हैं कि साधारण पानी विद्युत का सुचालक होता है। यदि पानी का छिड़काव करते समय पानी विद्युत बोर्ड आदि में चला गया तो सारे क्षेत्र में विद्युत धारा फैलने का खतरा रहता है, जिससे जान माल की हानि हो सकती है, अर्थात करंट लग सकता है। प्रश्न आठ, तटीय क्षेत्र में रहने वाला एक बालक अपने समपरीक्षित से पीने के पानी तथा समुद्र के पानी का परीक्षण करता है। वह देखता है कि समुद्र के पानी के लिए चुंबकीय सुई अधिक विक्षेप दर्शाती है। क्या आप उसके कारण की व्याख्या कर सकते हैं? तो इसका उत्तर होगा हाँ, समुद्र के पानी के लिए चुंबकीय सुई अधिक विक्षेपण इसलिए दिखाती है क्योंकि समुद्र का पानी पीने के पानी से अधिक विद्युत का चालक है, क्योंकि इसमें अधिक मात्रा में लवण घुले रहते हैं। प्रश्न नौ, क्या तेज वर्षा के समय किसी लाइनमैन के लिए बाहरी मुख्य लाइन के विद्युत तारों की मरम्मत करना सुरक्षित है? व्याख्या कीजिए। नहीं, तेज वर्षा के समय किसी लाइनमैन के लिए बाहरी मुख्य लाइन के विद्युत तारों की मरम्मत करना सुरक्षित नहीं है, क्योंकि पानी विद्युत का सुचालक है। तेज वर्षा के समय जरा भी विद्युत लीक होने की दशा में लाइनमैन को करंट लग सकता है और उसकी जान तक जा सकती है।
प्रश्न दस, पहेली ने सुना था कि वर्षा का जल उतना ही शुद्ध है जितना कि आसुत जल, इसलिए उसने एक स्वच्छ कांच के बर्तन में कुछ वर्षा का जल एकत्रित करके समपरीक्षित से यानी टेस्टर से उसका परीक्षण किया। उसे यह देखकर आश्चर्य हुआ कि चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है। इसका क्या कारण हो सकता है? उत्तर, चुंबकीय सुई द्वारा विक्षेप दर्शाने के निम्न कारण हो सकता है। वर्षा का जल वास्तव में एक अच्छा आसुत जल है, लेकिन जब ये वायुमंडल में आता है तो इसमें धूल, मिट्टी के कण तथा अन्य अशुद्धियाँ मिल जाती हैं, जो विद्युत का सुचालक बना देती हैं। अतः जब पहेली अपने समपरीक्षित से वर्षा के जल का परीक्षण करती है तो चुंबकीय सुई विक्षेप दर्शाती है। प्रश्न ग्यारह, अपने आसपास उपलब्ध विद्युत लेपित वस्तुओं की सूची बनाइए। उत्तर, आसपास की कुछ विद्युत लेपित वस्तुएँ। पहला, नकली आभूषण। दूसरा, स्नान गृह की टोटी। तीसरा, गैस बर्नर। चौथा, सोफे के फ्रेम। पांचवा, साइकिल के पार्ट्स। छठवां, कार के पार्ट्स। सातवां, दरवाजों के हैंडल। आठवां, ट्रैक्टर के पार्ट्स। नौवां, मकान में लगी ग्रिल आदि। प्रश्न बारह, जो प्रक्रिया आपने क्रियाकलाप चौदह दशमलव सात में देखी वह कॉपर के शोधन में उपयोग होती है। एक पतली शुद्ध कॉपर की छड़ एवं एक अशुद्ध कॉपर की छड़ इलेक्ट्रोड के रूप में उपयोग की जाती है। कौन सा इलेक्ट्रोड बैटरी के धन टर्मिनल से संयोजित किया जाए, कारण भी लिखिए। उत्तर, अशुद्ध कॉपर की छड़ को इलेक्ट्रोड के रूप में बैटरी के धन टर्मिनल से संयोजित करना चाहिए, क्योंकि अशुद्ध छड़ को कॉपर विलयन में मिलेगा तथा कॉपर ऋण टर्मिनल से जुड़े शुद्ध कॉपर की छड़ पर जमा हो जाएगा। Thank you for watching.